शादी के बाद ऐसी हो गई है माधुरी की हालत बुढ़ापे में डॉक्टर नेने कर रहे हैं माधुरी दिक्षित आज के समय किसी परिचे की महताज नहीं है माधुरी ने अपने समय बॉलेवुड में एक से बढ़कर एक जबरदस्त फिल्म दी है माधुरी ने हर फिल्म में ऐसे रोल किया है जैसे वे रोल उनके लिए ही हो बता दें कि माधुरी ने साल 1984 में बॉलेवुड में शुरुआत की थी अपनी शांदार एक्टिंग के बलबूते माधुरी बॉलेवुड के टॉप एक ट्रेस की सूची में आती है बॉलेवुड में उनकी पहली फिल्म अबोध के साथ शुरुआत हुई माधुरी की खूपसूरती का हर कोई दीवाना रहा है माधुरी जब अपने समय कई बड़े-बड़े स्टार्स के साथ आती थी तो लगता था कि इनकी जोड़ी जबरदस्त है कई अभी नेताओं ने तो ये भी सोच लिया था शायद हमारी माधुरी से شादी हो जाएगी लेकिन इसी भी अभी नेतरी माधुरी दिख्षित ने अमेरिका में डॉक्टर नेने से शादी कर ली आपकी जानकारी के लिए माधुरी शादी के बाद अपने करोडों की संख्या में चाहने वाले फैंस और साथ ही अभी नेताओं का दिल तोड़कर अमेरिका चली गई बताया जाता है कि माधुरी का मानना था कि बॉलिवुड में काम करने से उन्हें अपने परिवार को समय देने में दिक्त आएगी जिसके बाद माधुरी ने अमेरिका में ही रहने का फैसला लिया वहाँ जाने के बाद डॉक्टर नेने के साथ उनके संबंद कैसे रहे इस बाद को हर कोई जानना चाहता है बतादें की माधुरी बॉलिवुड से ज्यादा दिन तक दूरी नहीं बना पाई और शादी के कुछ समय बाद ही वो भारत वापस आ गई जिसके बाद में माधुरी को कई सारे टीवी शो वर डांस शो में देखा गया था आज हम आपको अभिनेतरी माधुरी दिक्षित के जीवन से जुड़ी एक वीडियो दिखाने जा रहे हैं जिसे देखने के बाद आप भी हैरान रह जाएंगे वीडियो में आप देखेंगे तो पता चलेगा कि बुढ़ापे में कैसे माधुरी के पती डॉक्टर नेने उनसे कैसा बरताव कर रहे हैं वीडियो में आप देख सकते हैं कि शादी के बाद माधुरी का बुरा हाल हो गया है यह वीडियो इस समय सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है